अगर आप पी SSB इंटर्व्यू के लिए शॉर्ट लिस्ट हुए हैं और बहुत जल्द आप अपना SSB इंटर्व्यू देने जा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट होने वाला है क्योंकि ये वीडियो आपको बताएगा कि देवान में जो टेस्ट होते हैं उनमें किस तरह से आपको अपना अप्रोच रखना चाहिए युश्वली जो कांडिडेट्स हैं उनसे ऐसी क्या गलती हो जाती है जिसकी वज़े से वो स्क्रीन नहीं हो पाते हैं और बहुत सारे ऐसी कांडिडेट्स हैं जो कई बार अपना अटेंट दे चुके है और आप बहुत जल्द अपना SSB इंटर्व्यू फेस करने जा रहे हैं तो युश्वली बहुत कॉमन है हम सब जानते हैं स्टेज वन में कि PPDT टेस्ट क्या होता है GD टेस्ट क्या होता है OIR, OLQ टेस्ट क्या होता है इस सेशन में हम जानेंगे हर एक टेस्ट का सिलिबस हर एक टेस्ट को हम कैसे बहुत अच्छे से अप्रोच कर सकते हैं ताकि हमारा सेलेक्शन के चांसे जो है वो माक्सिमम हो जाए और साथ ही जितने भी डाउट्स इंक्वेरी होते हैं आपने जिन भी कैंडिडेट से सुना होगा OIR की इंपॉर्टेंस, OLQ की इंपॉर्टेंस, PP कैसी होती है यह सब यानि एक कंप्लीट पैकेज जो है डे वन का को आज हम यहां पर डिसकस करने जा रहे हैं तो आइए शुरू करते हैं सबसे पहले अगर मैं डे वन SSB के बारे में बात करूं तो डे वन आपको जो प्रेपोर्टिंग सेंटर पर जब आप पहुंचते हैं तो यहां पर आपके होते हैं document verification, document verification से related क्या क्या documents चाहिए, with pictures मैंने already एक brief session बना के रखा हुआ है, इस video के description में मैं उसका link भी ज़रूर शेयर कर दूगी या फिर आप वैसे भी YouTube government channel trackers को search out करके SSB documents checklist कर सकते हैं, ठीक है, उसके बाद जैसे ही आपका document verify हो जाता है, आप जात OIR and OLQ test, तो आप सभी candidates को एक बड़ी से hall में बिठाया जाता है, जहां पर दोनों test की briefing आपको बताई जाती है, कि stage 1 में किस तरह से आपकी testing होगी, किस तरह से आपका पूरा stage 1 का procedure चलने वाला है, तो अब detail में discuss करेंगे OIR and OLQ test, so there will be one officer जो आपको सारी details वैसे ही selection center पे बता करते हैं, तो obviously हम उसके बारे में पहले से तयारी करके जाते हैं, पहले से पढ़ के जाते हैं, तो आप यहां पर OIR, OLQ के syllabus को जानेंगे, कैसे हम अपना OIR, OLQ अच्छा कर सकते हैं, और जितने भी हमने doubts या queries OIR, OLQ test से related सुने होगी, वो इस session में आपके जरूर clear हो जाएंग यह दोनों test 15 से 17 मिनट के होते हैं, और इसमें आपको solve करने के लिए मिलते हैं 50 questions, यह दोनों test में यह common है, verbal test में अगर मैं बात करूं कि किस तरह की questions आते हैं, तो इसमें आपके figures, analogies, figure metrics, locating hidden figures, odd one out, classification of data, paper cutting, problems, problem on cubes, dice, patterns and special abilities से related questions आते हैं, वहीं अगर मैं non-verbal की बात करूं, तो non-verbal में जैसे आपका series related question आ सकता है, चाहे वो alphabet series हो या numerical series हो, दो नहीं possible है, blood relation से related question आ सकता है, taller and shorter related problems आ सकती है, vein diagram के questions हो सकते हैं, jumbled words हो सकते हैं, jumbled sentences भी हो सकते हैं, times coding decoding होती है, one word substitution हो सकता है, rank को लेके problems हो सकती है, interchanging of those signs, याने आपका plus minus और इनको interchange करके जो problem होती है इस तरह से creation हो सकता, mathematical equation का, identification of letters and reconstruction of the complete test, तो इसमें जो marking होती है, depending upon आप किस तरह से अपने 50 questions को attempt करते हैं, इसमें आपकी marking होती है, अगर आपका OIR 1 आता है, तो that is outstanding, which is 40 plus marks, OIR 2 is excellent, 3 is above average, 4 is average, 5 is below average, तो here आपको ये कोशिश करने हैं, कि आप at least अपना OIR 1 जरूर लेके आएं, अगर 1 नहीं, तो OIR 1 से 2 के ratio के बीच में रहना है, in case अगर आपका OIR 2 आता है, तो सारा जो वजन है basically, सारा जो approach और आपको जो 100% dedication देना होगा, वो देना होगा आपको अपने PPDT and GDP, ठीक है, तो बहुत सारे candidates को यो लगता है कि OIR की कोई अपनी importance नह नहीं जुड़ता है, OIR चेक भी नहीं होते है, बहुत सारे meds आपने सुनोंगे, बहुत कुछ available है, आपके friends के थूरू, आप सोशल मीडिया पर देखो, अगर मैं बात बता हूँ, So, OIR की अपनी बहुत ज़ादा importance होती है, और यह major factor प्ले करता है आपके screening process में, So, make sure आपका जो approach हो, आपकी जो preparation हो, उसमें आप OIR 1 से लेके OIR 2 के बीच में ही fall करें, याने outstanding and excellent में होना है, क्योंकि यहाँ पे जब screening के लिए candidates आते हैं, तब आप देखते हैं कि more than 350, 300 plus के आ protection ratio होता है, वो almost 20 to 25 candidates maximum जाता है, ठीक है, girls के case में थोड़ा सा increase हो जाता है, but boys के case में it remains very low, so मैं आपको बता रहे हूँ कि screening that is why is a very difficult process और यहाँ पे आपको बिल्कुल भी risk नहीं लेना चाहिए, और 100 का आपको अपना 200% यहाँ पे best perform करना देना चाहिए, और गल्ती की तो को कोई भी गुंजाश यहाँ पे नहीं रखने चाहिए, आपको इतने अच्छे से अपनी preparation करनी होती है, because यहाँ आपको seconds and minutes में opportunity मिलती है, अपनी आपको प्रूफ करने के लिए, ठीक है, चाहे वो आपके test की बात हो, PPDT की बात हो, या GD की बात हो, अब मैं आपको questions बता द कि next figure में क्या pattern आएगा, ठीक है, इस तरह से questions आजाएंगे, यह dice related questions आगया, जिसमें आपको sets बताने है, उसके बाद यहाँ पे आप देखिए, smallest number को arrange करना है, यहाँ पे, यह coding decoding से related question आगया, again यह pattern series से related question आया है, यह smallest number आपको इसमें से identify करना है, उसका last digit, कुछ आपको sentences क में basic verbal questions जिस तरह से आते हैं, जैसे milky way is a galaxy from which we get milk when it rains, तो whether it is true false, यह basic आपका aptitude है, ठीक है, क्या आपको milky way जो हमारी galaxy उसके बारे में जानकारी है या नहीं, तो इस तरह के भी questions आपसे पूछे जा सकते हैं, तो अगर मैं बात करूं कि OIR किस तरह का आते है, तो usually जो आपक जिसे हम कहते है reasoning, reasoning की preparation नहीं है, reasoning का syllabus is totally different, यह basic aptitude test होता है, जिसमें आपका general level से लेके, general aptitude से लेके, कुछ आपके logical thinking solutions को check किया जाता है, कि whether आप इसको solve कर पा रहे हैं, कि नहीं, आपकी understanding किस तरीके से, ठीक है, इस तरह की questions के मैंने आपको example दे दी किस तरह से question हैंगे, इ जाते हैं, बेसिक आपका aptitude test होता है, अब अपने PPDT, OIR, OLQ को अच्छे से कर सकते हैं, इसके बार में जानते हैं, so, कैसे आप अच्छा score कर सकते हैं, सबसे पहले तो आप अपने आपको most important is, अपने आपको comfortable करें with all the writing materials and अपने comfortable हो के अराम से बैठे हैं, जैसे बहुत सार किसी ने कुछ भी बोला हो, जब आप अपने examination center जा रहे हो, be very comfortable, be very calm and composite, next important thing is, जब भी आपका briefing officer आपको test में ब्रीफ कर रहा हो, उसकी सारी बाते जब आप ध्यान से सुनेंगे ना, तो automatically आपका focus वहाँ पे हो जाएगा, and जितने भी destructive, जो destructing thoughts हैं basically, जो आपको इधर उध divert करेंगे, वो यहाँ से खतम हो जाएंगे, next is, जब officer आपको brief करेगा, तो वो आपको एक practice test and answer board पे भी बताएगा, यानि जो projecting screen होगी, वहाँ पे एक आपको sample, example भी दिखाया जाएगा, कि किस तरह से आपको अपना test solve करना है, जब actual test start होगा, तो जिन candidates को और भी doubts हैं, वो भी वहाँ पे जाके clear हो जाएगे, तो ऐसा नहीं है कि आपको कुछ नहीं बता जाएगा, आपको वहाँ पे अच्छे से brief किया जाएगा, जब आप अपना test start करते हैं, मान लीचे कोई ऐसी problem आपके सामने आगे, जिसको आप समझ नहीं पा रहे हैं, जो आपको पता नहीं So the best part is कि skip कर ये questions को, and एक question पर जादा time मत दीजे, because ऐसा होता है कि time खतम हो जाता है, candidates को बात के questions आते हैं, बट वहाँ तक पहुँच ही नहीं पाते हैं, so जादा एक question के पीछे time based नहीं करना है, and maximum number of questions को attempt करने की कोशिश के लिए, because इसमें कोई negative marking नहीं होती, तो जितने ज सादा आपकी probability बढ़ती है कि आप जो है higher score करेंगे, and rank 1 and rank 2 which is outstanding and excellent OIR ranking में, आप stand out करेंगे, and last but not the least is most important thing, अगर आप बिना practice किये जाएंगे, और आपको लगता है कि आप OIR, OLQ test match परफॉर्म कर सकते हैं, so it is one of the very biggest myth, जो candidates को लगता है कि हमारी reasoning ability बहुत अच्छी है, या basic reasoning क questions आएंगे, हम तो solve कर देंगे, trust me guys, जब हम under pressure बैठते हैं, वहाँ पर examination में, and जब इतने सारे candidates के साथ fight कर रहे होते हैं, easy easy questions भी हम गलत करके आते हैं, और हमें लगता हमने OIR अपना बहुत अच्छा किया है, but actually maximum mistakes आपकी OIR test में निकलती है, so यहाँ पर एक तो overconfident का factor आज practice करने की बहुत ज़ादा जरूरत है, next आज आते हैं आपके PPDT and GD पे, now PPDT and GD में again क्या होगा, briefing officer आपको brief करेगा दुबारा जब आपको settle down करेगा, and screen पे आपको सारे instructions भी display होते रहेंगे, तो screen पे basically इस तरह की एक sheet आएगी, जिससे वो आपको explain करेगा, इस screen में आपको focus करना है, अपने characters के उपर, याने M से male, P is neutral and F से female, उनकी age groups लिखना है, and उनका mood लिखना है, साथ ही आपको लिखना है, आपकी story का action क्या है, and आपकी story को minimum 100 से 120 words में, जो है, इसे describe करना है, अब आपकी story होगी तीन चीजों के बीच में, कि basically इसमें पहले क्या हुआ, ऐसा क्या हुआ कि ये present situation आई, अभी क्या हो रहा है, और आगे क्या होगा, ठीक है, अब picture जो होती है, that is, बहुत ही hazy होती है, very hazy picture आपको display होती है, तो किसी को कुछ observe हो सकता है, किसी को कुछ perceive हो सकता है, तो इसमें गलत सही जैसी कोई चीज नहीं होती, but focus आपको यह करना होता है, कि आपको अपनी picture का background and इसके number of characters पे focus करना होता है, and किसी भी एक particular character को अपना hero बनाना होता है, and then you need to start your story, ठीक है, तो tips, PPTT के लिए, अगर मैं बोलू हूँ, तो जब भी आपका briefing officer आपको brief कर रहा होता है, तो उसके instructions को ध्यान से सुने, and बहुत सारे candidates से mistake करते हैं, कि हम पहले से बनी-बनाई stories लेके जाते हैं, भी आप books में से पढ़ के stories लेके जाते हैं, and they write the same thing irrespective of matching picture, काई बार ऐसे हुए है, यानि जबरदस्ती picture में आपने story paste करने की कोशिश की है, don't write that, जैसे ही आप क्योंकि these officers are assisting the students with more than 15 plus 20 plus years of experience, so जैसे आप किसी भी book की story बोलते है उन्हें पदा चल जाता है, that it is a preconceived story, and इसलिए candidates को लगता है, कि हमारा screening test यू नहीं बा, तो जब तक आप real, logical, approachable नहीं रहेंगे, तब तक आप screening नहीं हो सकते, अगर आप preconceived stories लेके जाएंगे, तो, दूसरी गलती आप ये करते हैं, कि impractical stories लिखते हैं, impractical stories से मतलब है जैसे बहुत सारे students जो है, like मेरे सामने भी, जब मैं बैच में गई थी, तो मेरे सामने भी बहुत सारे candidates ऐसे थे, जिनोंने, you know, bridges बना दिये, sea के उपर bridges बना दिये, then यहां से sky तक bridges बना दिये, तो इस तरह की impractical, illogical stories, अगर आप बोलते हैं, तो, don't expect that you'll be getting screened in, तो, logical होनी चाहिए, और वो आप कर सके ऐसी होनी चाहिए, आपके approach के भी बाहर नहीं होनी चाहिए, next is, बहुत सारे students को यह लगता है कि हम positive stories लिखेंगे, तो हम recommend हो जाएंगे, ऐसा नहीं है, अगर आपको negative picture दिखाई जाती है, तो आपको story उस तरह से negative way में start करनी होते है, but definitely आ maybe, यही myth क्योंकि चलता रहा है, तो story complete negative है, picture complete negative है, but still उसको, you know, बता दिया गया कि anniversary मनाई जा रही है, about day मनाई जा रहा है, friends के साथ celebration हो रहा है, so this is wrong, वहाँ पे आपका perception गलत हो गया, इसका मतलब यह है कि again आपकी यह अपनी thinking नहीं है, आपकी यह अपनी reality नहीं है, so यह ज relative उस case में, उस situation में, आप कैसे react करते हैं, ठीक है, next important thing is organizing ability, जब भी आप अपनी story लिखे, एक decent manner में लिखना चाहिए, कि story जैसे लगना चाहिए, ठीक है, एक step wise होता है, ऐसा नहीं कि पहले आपने कुछ और लिख दिया, फिर आप, you know, starting of story लिखे आ रहे है, फिर middle वाला point न next is, वैसे भी जब आप अपनी thoughts and ideas को put up करते हैं, बहुत सारे candidates अपनी PPDT sheet को बहुत ही untidy करते हैं, don't do that, जितना ज़ाद आप neat and clean रहेंगे, वो भी एक अच्छा represent करता है आपकी psychology के बारे में, ये बहुत कम लोग जानते हैं, आपकी writing, आपका neatness, आपका way of presentation, it also depicts about your personality and traits, कि yes, आपके thoughts clear है, आपका vision clear है and आपको total idea है, आपको पता है कि what decisions you need to make, तो it is also a very important factors which most of us actually deny, next and the last important thing is कि जब आपको instructions मलते हैं आपके assessors से, यानि जब बोल दिया जाए कि story अब आपको start करनी है, story आपको end करनी है, तो always listen them, never ever you know, write pre-consume stories, जैसे मैंने बताया, और coaching अगर आपने ली है, या कहीं से आपने, you know, अपने किसी experience candidates का, या friend का, या senior का experience लिया हुआ है, तो उस experience को अपने उपर rely मत कर ये, because आपके साथ situation different होगी, आपका अपना vision different है, आपका अपना background different है, आपका अपने thoughts different होगे, so does not matter कि आपके group में screening candidate बैठा है, conference out candidate बैठा है, या recommended candidate बैठा है, या कोई trained candidate coaching लेके बैठा हुआ है, does not, अगर आपने अपनी self preparation अच्छी की है, और अगर आपने अपना best दिया है, तो you will definitely get screened in, irrespective of कि आपके batch में कोई recommended है, किसीने coaching ली है, किसीने कुछ भी किया हो, बोलने के लिए, आप शिशे में खड़े हो के बोलिये, एक मिनट तक कोशिश करके बोलिये, आप देखे, आप उसमें maximum number of times, आप जो है, वो stammer करेंगे, या you'll be babbling basically, आप फंबल करेंगे, तो ये चीज़े नहीं होनी चाहिए, जिनकी even communication skills भी अच्छी होती है, उनको भी लगते है कि हमें एक मिनट तक बिना stammer किया, या बिना फंबल के बोल सकते हैं, बड़ अचली जब आप बोलने आते हैं, जब इस तरह का pressure होता है, जब आप दूसरों की story सुनते हैं, उसके बाद आपको अपनी story नारेट करने होत is one of the most difficult parts psychologically also, and here, बहुत सरे गानेदेश अपनी story भूल जाते हैं, blank हो जाते हैं, and fumble करते हैं, the moment you fumble, you are out of the complete process, because जैसे मैंने बोला, competition is really very high, next is, जब instructions दे जाते हैं, कि आपको किस तरह से अपनी story नारेट करने, क्योंकि हर SSR का अपना perception अपना दीव होता है, तो वो जो instructions आप आपको अपनी story किस तरह से नारेट करने, अगर वो कहते हैं, आपको wish करके start करने, wish करके start करें, अगर वो बोलते हैं, आपको directly अपनी story नारेट करने, तो directly story नारेट करें, अगर वो कहते हैं, कि mention करें, number of characters, उनका age, mood, gender, तब आपको वो mention करना होता है, so listen there instructions very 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 carefully, also क्योंकि आपको पास सिफ एक minute होता है, तो कभी-कभी जितनी ही बड़ी हम story लिखते हैं, it is not possible for us to narrate all that story, तो कोशिश करें कि उस story में से भी, और उसको crisp करें, and to the point, major point से आप अपनी story बोले, so that आपको वो एक minute में story complete हो जाए, ठीक है, and अगर आपको time बढ़ा दिया जाता है, आपक time कम कर दिया जाता है, तो it does not mean कि आपकी story जो है interesting नहीं है, या यह एक positive sign नहीं है, it totally depends upon the time, the current situation, next important thing that you can do is, without fumbling and writing a good story with good thought, आपका own vision, आपका own perception and fluency improve करने के लिए, आपको अपनी speech, आपको अपनी story everyday लिख रही है, and with time, आप जब तक आप practice नहीं करेंगे, you cannot clear screening, आप coaching ले लिजे, आप कुछ भी कर लिजे, nobody can help you out, make sure and mark my words, यह actual, मैं आपको feedback बता रही हूँ, जब तक आप खुछ से नहीं करेंगे, आप PPDT and stage 1 अपना clear नहीं कर सकते हैं, ठीक है, power of expression यह नहीं कहता कि आपको English में ही बोलना है, usually जो preferred language है, वो English है, but यह भी question आते ह कि हम हम Hindi में बोल सकते हैं कि नहीं, तो अगर आपका background ऐसा रहा है कि अगर आप Hindi medium से हैं, तो definitely आप Hindi में भी बोल सकते हैं, या English में बोलते-बोलते, अगर आप कहीं first गए हैं और आपको कोई word नहीं आ रहा, तो उस word को आप Hindi में बोलके दबारा से आप English बोलना शुरू कर चाहिए, ठीक है, good narration is basically जिसमें आपका body language भी positive होना चाहिए, तो back आपकी straight हो, postures आपके good हो, hand movements बहुत जादा नहीं होने चाहिए, and जो instructions उनने दिये हैं, जब भी आप बोले हैं, तो आपका face smiling होना चाहिए, आप eye contact कर रहे हैं अपने group people के साथ, और आपका body language, body posture जो है, correct ह make sure आपका eye contact, या आपका thought process है, explanation है, वो आपके assessors की तरफ नहीं होना चाहिए, because वो पहली आपको instruction देते हैं, कि आपको within the group discussion करना होता है, this means कि जब आप story बोल रहे होते हैं, तो आपको अपनी assessors की तरफ नहीं देखना होता है, ठीक है, तो यह मैने आपको detail बता दिया, good story, group discussion के, PPDT के, OIR, OLQ test के syllabus, approach, strategy, methodology, negativity, strategy, सब कुछ मैंने यहापे आपको explain कर दिया, अब आप कहेंगे कि कैसे preparation करें, trust me guys, अगर आप यह सब कुछ follow करेंगे, जो मैं आपको बता रहे हूं, with more than 100 plus candidates, जिनके recommendations हुए है, and recently मैं आपको बता हूँ, this 107 plus में more than 5 plus candidates, our Indian Naval को उन्हें मार्च के मन्त में, अभी 25th मार्च को जॉइन करा है, उनके call-ups आये है, so with all this experience, I am telling you the fact, अगर आप इन चीजों को follow करेंगे, तो आप definitely अपना stage 1 जो है, वो clear करके जाएंगे, so being a recommended candidate, plus इतने सारे मेरे बच्चे recommend हुए है, and also the proud moment is that this is my brother, who recently got recommended, and he has joined Indian Naval Academy, so I am telling you the exact thing, जो face करते हैं candidates, जो वो experience करते हैं, फिर जो अपना वो feedback share करते हैं, तो यह सारी चीजे में आपको बता रहे हैं, and all these things has helped us out, जब आप markets में बुक लेते हैं, तो एक ही बुक में basically आपको सारी चीजे बताई जाते हैं, वो books and number of candidates follow करते हैं, वही preconceived stories होती, जो मैंने आपको बता है, यहाँ पर preconceived stories नहीं है, यहाँ पर सिफ आपको एक sample देने की कोशिश की गई है, और उसके बाद आपके own thoughts and processes को निकाला गया है, कैसे निकाला गया है and how do we work is, हम आपकी stories को individual check करते हैं, ठीक है हम आपकी stories को basically और polish करते हैं, उस level तक लेके आते हैं, आपके अपनी personality को basically super impulse होने से बचाते हैं, जो usually maximum candidates करके जाते हैं and यही एक major reason है, कि why most of the candidates are not able to get screening, क्योंकि उनकी अपने thoughts होते ही नहीं है, तो अपने thoughts होना बहुत important है, हाँ, अपनी thoughts में mistakes सरूर होती है, तो उन mistakes को हम verify करते हैं, हम help करते हैं, आपको कि किस तरह से आपकी story, आपका picture, आपकी personality के साथ जाता है और आप एक better story लिखके आ सकते हैं, तो यह correction इस psychology में, चाहिए आप psychology test के लिए प्रपैर कर रहे हो, चाहिए SSB stage 1 के लिए प्रपैर कर रहे हो, throughout her test के लिए मैं आपकी साथ हूँ और मैं आपको guide and verify करती रहती हूँ, तो करना क्या है, घर बैठ के अराम से, किसी coaching की नहीं ज़र होता है, किसी extra book की नहीं ज़र होता है, घर बैठ के अराम से, जब भी आप SSB के लिए शॉट लिस्ट होते हैं, अपनी preparation कर सकते हैं, चाहिए आपकी stage 1 testing हो, stage 2 testing हो, यह complete course package है SSB का, जिसमें आपको video lectures में लेंगे, these are basically recorded lectures, पहली जो आपको सारी details देंगे, फिर आपको books मिलेंगी, जिसमें और आपको फिर pictures के साथ, अच्छे से explain किया है, samples दिया है, प्लस practice test दिया गया है, इसके बाद इसमें आपकी life classes गे include होते हैं, individual level पे आप मुझ से बात कर सकते हैं, चाट कर सकते हैं, जहां पे आप personal problems आपके सामने share नहीं करना चाता, detail strategy भी है, हर एक चीज़ का मैंने in detail, day wise plan बनाया है, explain करा है, doubt planning sessions है, medical guidance है, और जिस तरह से मैंने आपको complete session पता है, इसी तरह से आपको हर session जो है, वो मिलता रहेगा practice करने के लिए,